हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कक्षा 12 के लिए Hindi अनिवार्य के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि half yearly exam और आने वाली बोर्ड परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, शब्द किसे कहते हैं? उत्तर लिखना है, वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। जैसे अ, म, र, तो बनेगा अमर। ये एक शब्द है क्योंकि ये एक सार्थक शब्द है, इसका कोई ना कोई अर्थ निकलता है। नंबर दो, श्लेष अलंकार की परिभाषा और उदाहरण दीजिए। उत्तर, जहां एक ही शब्द अनेक अर्थों को प्रकट करता हुआ केवल एक बार प्रयुक्त होता है वहां श्लेष अलंकार होता है। ध्यान रखिएगा, शब्द एक ही होगा और वो एक ही बार प्रयुक्त होगा, लेकिन उसके अलग-अलग अर्थ होंगे, तो वहां पर श्लेष अलंकार होता है। उदाहरण के लिए यहाँ पर देखिए, दक्षिण में रहकर भी मैं उत्तर का अभिलाषी हूँ। यहाँ उत्तर शब्द एक ही बार प्रयुक्त हुआ है, तथापि इसके दो अर्थ हैं। एक है पत्रोत्तर, यानी मैं किसी जवाब का इंतजार कर रहा हूँ, उत्तर का इंतजार है मुझे, और दूसरा है उत्तर दिशा, क्योंकि वो दक्षिण में रह रहा है तो उसे उत्तर दिशा, इसका अर्थ यहाँ पर रहेगा। अतः यहाँ पर श्लेष अलंकार है, एक ही शब्द के एक ही बार प्रयुक्त होने पर दो भिन्न-भिन्न अर्थ निकलते हैं। तीसरा प्रश्न, श्वेत उनकी हवनशाला है, इस वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है, लिखिए। तो इस वाक्य में लक्षणा शब्द शक्ति है क्योंकि लक्षणों के आधार पर यहाँ पर अर्थ बोध होता है। लिपि की परिभाषा लिखिए, प्रश्न चौथा है। उत्तर है, लिपि लिखित ध्वनि संकेतों को कहते हैं। ठीक है, लिखित ध्वनि संकेत, जो ध्वनि संकेत हैं हम बोल करके अभिव्यक्त करते हैं, उनको लिखित रूप में जब हम लिखते हैं तो वो लिपि कहलाती है। व्याकरण की परिभाषा लिखिए। व्याकरण वह शास्त्र है जो हमें किसी भाषा के शुद्ध रूप को लिखने तथा बोलने के नियमों का ज्ञान कराता है। अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, वहां पर क्लिक करके आप इसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल का जो आप लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पर आप क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, वहां से भी आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। भाषा के कौन-कौन से दो रूप हैं? भाषा के दो रूप हैं, मौखिक एवं लिखित। तो भाषा के दो रूप हैं, एक है मौखिक और दूसरा है लिखित।
सातवां प्रश्न है, इस बुढ़िया को न सताओ, यह तो निरी गाय है। इस वाक्य में कौन सी शब्द शक्ति है? इस वाक्य में लक्षणा शब्द शक्ति है, क्योंकि यहाँ पे लक्षणों के आधार पर अर्थ बोध होता है। गाय का अर्थ सीधे स्वभाव से है, इसीलिए यहाँ पर इसे गाय कहा गया है। आठवां प्रश्न है, यमक अलंकार का लक्षण तथा उदाहरण लिखिए। जहां एक या अनेक शब्दों की एक या अनेक बार आवृत्ति हो और उनके अर्थ भिन्न भिन्न हो, वहां पर यमक अलंकार होता है। ध्यान रखिएगा, हमने कल जो है अनुप्रास अलंकार किया था, तो वहां पर यह देखा था कि एक या अनेक वर्णों की एक या अनेक बार आवृत्ति हो तो वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। तो वहां पर वर्ण की आवृत्ति होती है और यहाँ पर शब्दों की आवृत्ति होती है। ठीक है, तो यह जहाँ शब्दों की आवृत्ति होती है वहाँ पर यमक अलंकार होता है, जहाँ वर्ण की आवृत्ति होती है वहाँ पर अनुप्रास अलंकार होता है। तो इसका आपको यहाँ पर उदाहरण लिखना है। हम लिखेंगे उदाहरण, सारंग ने सारंग गयो, सारंग बोल्यो आई, जो सारंग मुख ते कहे मुख को सारंग जाई। तो यहाँ पर सारंग शब्द की आवृत्ति अनेक बार हुई है और जितनी बार भी इसकी आवृत्ति हुई है उतनी ही बार उसका अर्थ भिन्न भिन्न है। ठीक है, तो उसके अर्थ क्रमशः मोर, सर्प, बादल, बोली या ध्वनि है, अतः यहाँ पर यमक अलंकार है। तो जहाँ पर एक या अनेक शब्दों की आवृत्ति हो एक बार या अनेक बार और प्रत्येक बार उसका अर्थ भिन्न हो तो वहाँ पर यमक अलंकार होता है। अच्छा उदाहरण है, याद रख लीजिएगा, परीक्षा के लिए काम आएगा। नेक्स्ट नौवां प्रश्न है, उल्टा पिरामिड शैली में समाचार के कितने हिस्से हैं, उनके बारे में आप क्या जानते हैं? तो यहाँ देखिए, उल्टा पिरामिड शैली में समाचार के तीन हिस्से होते हैं, इंट्रो, बॉडी और समापन। समाचार के इंट्रो को लीड या फिर Hindi में मुखड़ा भी कहते हैं। यह खबर का मूल तत्व है जिसे प्रथम दो या तीन पंक्तियों में बताया जाता है। बॉडी में समाचार का विस्तृत ब्यौरा दिया जाता है जो घटते हुए महत्व क्रम में दिया जाता है और इस शैली में समापन जैसी कोई चीज नहीं होती। नेक्स्ट दसवां प्रश्न है, ओ नए कवियों ठेले पर लदो, इस वाक्य में निहित शब्द शक्ति को लिखिए। तो इस वाक्य में व्यंजना शब्द शक्ति निहित है। तो इसी के साथ हमारा ये वीडियो हुआ कंप्लीट। अगर आपको इसमें से किसी भी चैप्टर के बारे में विस्तृत जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, आपको उसके बारे में नया वीडियो मिल जाएगा। धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करके जाइए और अपने मित्रों के साथ भी इसे शेयर अवश्य कर दीजिए।